So hello guys welcome back to power drag आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बात करने वाला हूँ MG Astor के बारे में। मोस्ट प्रोबेबली हर किसी को इस गाड़ी के बारे में काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन और न्यूज़ मिली गई होगी। स्पेशली सबसे ज़्यादा जो हाईलाइटेड फीचर है इस गाड़ी का वो है A D A S level two मतलब जिसको एडास भी कह रहे हैं काफ़ी लोग। बाकी फुल फॉर्म वगैरह आपको मैं आगे चल के बताऊँगा क्या और काफ़ी लोगों को पता भी होगी। खैर, हम आज बात करने वाले हैं प्रॉपरली MG Astor के बारे में। LAUNCH DATE जो है इसकी वो फिफ्टीन सितंबर 2021, मतलब आज से चार पाँच दिन के अंदर अंदर इस गाड़ी को जो मतलब ऑफिशियली दिखाना है कंपनी दिखा देगी और फेस्टिव सीजन तक आप लोग इसको परचेज़ वगैरह भी कर पाएंगे। सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग जो इस गाड़ी की रहने वाली है वो रहेगी गाइस यहाँ पर प्राइसिंग, मतलब काफ़ी सही से प्राइस के ऊपर इसको लॉन्च करा जाने वाला है। जहाँ पे इसका स्टार्टिंग प्राइस रहेगा 8.99 लाख रुपीज़ से लेकर टॉप ऑफ the line के जो टॉप ऑफ the line जो वेरिएंट रहेगा उसकी प्राइसिंग जाएगी आपकी लगभग 14.99 लाख रुपीज़ के आसपास, जो खुद में काफ़ी ज़्यादा सही प्राइस रखा है। इससे ज़्यादा महंगी कंपनी नहीं कर सकती क्योंकि फिर इससे अपर सेगमेंट में X U V seven double ऐसे प्राइस पर लॉन्च हो गया, वो आपको पता ही है, उस बारे में मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत है नहीं। अब अगर आप लोग MG की एस्टर लेने का प्लान करते हैं तो इस गाड़ी के अंदर फर्स्ट इन सेगमेंट आप लोगों को कुछ अलग यहाँ पे ऑफर करा है MG ने। जैसे कि इंटरनेशनल मार्केट में या फिर अगर चाइनीज़ मार्केट में बात करा जाए तो वहाँ पे ये चीज़ बहुत ज़्यादा कॉमन है, बट इंडियन मार्केट के अंदर फर्स्ट टाइम आपको इस गाड़ी के अंदर एक रोबोटिक बोर्ड देखने के लिए मिलेगा। मतलब एक छोटा सा मैकेनिज्म है जो आपके डैशबोर्ड के ऊपर होगा, आप जो भी वॉइस कमांड देंगे वो आपकी सारी बातें सुनेगा, रिएक्ट करेगा, उसके अंदर एनिमेशंस वगैरह आएंगे और आपकी बातों का वो जवाब देगा। फॉर एग्जाम्पल आपने उसको बोला कि जैसे कि आपको पता है MG को ऐसा लगता है कि MG का बहुत ही ज़्यादा कूल सा फीचर है, खुल जा सिम सिम बोलने से जो मतलब सनरूफ वगैरह खुल जाती है, वो सारी चीज़ें भी आपका जो बोट होगा वही मतलब आपके एक्सेस करके देगा। एंड उसके अलावा आपको जो भी कुछ इन्फॉर्मेशन पूछनी हो, आज का टेम्परेचर क्या है या गाड़ी के अंदर आपकी जो भी कुछ अपडेट्स वगैरह सारी चीज़ें आपको बता देगा। एक इस गाड़ी के अंदर बहुत कमाल का फीचर आपको ये देखने के लिए मिलेगा। जैसे आज के डेट में अपन लोग सेकंड हैंड गाड़ी खरीदते हैं तो उससे पहले हमें क्या देखना पड़ता है कि शोरूम में कितनी चली हुई है, जेन्युइन किलोमीटर चले हुए हैं, कुछ सिस्टम में बैक वगैरह तो नहीं हो रखा, किलोमीटर्स मिसमैच तो नहीं है। तो वो चीज़ इसके इंफोटेनमेंट के अंदर ऑलरेडी डे बाय डे सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली सारा डेटा जितना भी होता है सब कुछ रिकॉर्ड रहता है, चाहे वो आपको सर्विस के लिए अपडेट देना हो या फिर आपकी गाड़ी कितनी चली हुई है या गाड़ी के अंदर कोई भी चीज़ की कंप्लेन या प्रॉब्लम वगैरह, वो वाली चीज़ें सारी आपको इसके इंफोटेनमेंट से ही पता चल जाएंगी कि हाँ भाई गाड़ी का क्या स्टेटस है, आपने किसी को दी थी तो किसी ने इसको रफ चलाया या किस तरीके से चलाया, वो सारी चीज़ें आपको इसके इंफोटेनमेंट के अंदर ही पता चल जाएंगी, जो एक मुझे लगता है कि एक सेफ्टी वाइज काफ़ी अच्छा फीचर है। बाकी नॉर्मली इसके अंदर वायरलेस मोबाइल फ़ोन चार्जिंग हो गई, tyre pressure monitoring system, proper digital cockpit, ऐसा सब कुछ आपको इसके अंदर देखने के लिए मिलेगा। इन टर्म्स ऑफ फीचर काफ़ी ज़्यादा फीचर रिच कार ये रहने वाली है। अब मैं एक बारी बात कर लेता हूँ आप लोगों से इसके A D A S level two के बारे में, मतलब कि जो आपको एडवांस ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम मिलेगा। जैसे कि आप लोगों को ही पता होगा, हाल फिलहाल में आप सबने X U V seven double O के अंदर देखा होगा, उससे ये एक लेवल अप होगा। कैसे? X U V seven double O के अंदर आपका क्या है, आप जैसे लेन चेंज वगैरह करते हो तो आपको सिर्फ वार्निंग आती है, बट इस गाड़ी के अंदर अगर आप विदाउट इंडिकेटर दिए लेन चेंज करने जाएंगे ये आपको लेन ही नहीं चेंज करने देगी। जैसे ही आप डिवाइडर के मतलब इस, सॉरी, जैसे ही आप मतलब रोड पे जितनी भी आपके मतलब, अ, आसपास में जितने भी व्हीकल चल रहे हैं या जितने भी ऑब्स्टेकल चल रहे हैं, अगर आप किसी के भी आसपास से इसको निकालते हो विदाउट इंडिकेटर दिया, आपका स्टेयरिंग ही नहीं मुड़ेगा। मतलब ये एक बहुत अच्छा सेफ्टी फीचर है। दूसरा लेवल टू का ए डी ए एस होने का ये फ़ायदा है कि आपकी जो रेंज रहेगी, जैसे कि एडेप्टिव क्रूज़ कंट्रोल है वो आपका ए डी एस के साथ वर्क करता है, आपकी गाड़ी के आगे कोई भी गाड़ी चल रही होगी तो ये अच्छे तरीके से डिटेक्ट कर पाएगी, जिसके अंदर आप लोगों को सेंसर्स के साथ साथ कैमरों की भी मदद मिलेगी। मतलब कि इसमें थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा, वो जो three sixty degree camera front के जितने भी कैमरे और सेंसर्स है आपस में मिलकर जो ए डी ए एस है उसको लेवल टू तक लेके जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा उसकी एक्यूरेसी वगैरह इंक्रीज़ कर देते हैं। आप अगर किसी टर्न पे अगर छोटे मोटी जगह पे आपका स्टीयरिंग वगैरह भी अगर आपका लेफ्ट राइट हो रहा है तो वो थोड़ा बहुत ऑटोमेटिकली गाड़ी कंट्रोल कर लेगी। अब आप अगर सोचते हैं कि टेस्ला की तरह अगर आप छोड़ देंगे अपने आप ही चलती रहेगी, अपने आप पूरा स्टीयरिंग रोटेट होगा, तो वो चीज़ नहीं होगी, बट ये है कि काफ़ी हद तक आपको ये असिस्ट कर देगा। नेक्स्ट चीज़ के बारे में अगर यहाँ पे बात करते हैं तो इसके अंदर आपको पता ही है कि भाई एम जी फीचर्स के मामले में जाना जाता है, बड़े बड़े स्क्रीन वगैरह देने के लिए जाना जाता है। तो इसके अंदर भी आपको 10.1 इंचेस तक का स्क्रीन देखने के लिए मिलेगा, जो काफ़ी ज़्यादा सही है, ठीक साइज़ का रहने वाला है, जिसमें आप लोग अपना मतलब proper Android Auto, Apple CarPlay और इंटरनेट इनसाइड की बैजिंग मिलती है। आप इंटरनेट वगैरह चला के वाईफाई वगैरह जो भी चलाना आप पूरा फुल मज़ा ले सकते हैं एंटरटेनमेंट का। एंड इस गाड़ी के अंदर आपको डीजल इंजन नहीं मिलेगा, जो काफ़ी लोगों के लिए सैडनेस वाली चीज़ भी हो सकती है, तो वो लोग तो वही अपना क्रेटा वगैरह की तरफ ही जाओ, क्रेटा सेल्टॉस की। जो लोग पेट्रोल में ही गाड़ी लेनी है उनके लिए एक बेस्ट ऑप्शन रह सकता है। अब काफ़ी लोग ये भी सोच रहे होंगे कि ये जो एम जी की जेड एस ई वी आने वाली, जेड एस ई वी जो आती है उसके जैसी होगी देखने में, इसमें ज़्यादा फ़र्क होंगे या फिर नहीं होंगे। तो गाइस मैं आपको बता देता हूँ, काफ़ी हद तक आप लोग इस गाड़ी को देखते ही डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे, हाँ भाई जेड एस ई वी में और जो एस्टर आ रही है काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है। जैसे कि फ्रंट की ग्रिल वगैरह के अंदर थोड़े बहुत डिज़ाइन में चेंजेस हैं एंड उसके साथ साथ इसके जो अलॉय व्हील है वो डिफरेंट डिज़ाइन के हैं। रियर के टेल लैंप्स में आपको डिफरेंसेस देखने के लिए मिल जाएंगे, डायमेंशंस वगैरह सेम होंगे और जो आपका ग्राउंड क्लियरेंस वगैरह वो भी आपको सेम देखने के लिए मिलेगी। गाड़ी में पैनारोमिक सनरूफ भी मिल जाएगी, keyless entry, push start stop button, heated और वेंटिलेशन वाली सीट्स, मेमोरी सीट्स का function, wireless mobile phone charging, wireless Android Auto, Apple CarPlay, rear AC vent और मोबाइल फ़ोन कनेक्टिविटी के फीचर, मोबाइल से स्टार्ट करना, बंद करना, इस टाइप की सारी ही कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी वाले जितने भी फीचर्स आज की डेट में आ रहे हैं आपको इसके अंदर हर चीज़ भर भर के दी जाने वाली है। आर सेवनटीन इंचज़ के इसमें आपको एलॉय व्हील्स भी मिल जाएंगे। अगर शायद एलॉय व्हील का साइज़ और बड़ा होता है तो बढ़िया रहेगा, बट यहाँ पे देखो कंपनी बड़ा साइज़ क्यों नहीं देती है। इंटरनेशनल मार्केट में तो अच्छे बड़े बड़े टायर आते हैं, बट यहाँ पे माइलेज को कहीं ना कहीं ध्यान में रखते हुए कंपनियाँ जो एलॉय व्हील का साइज़ है उसको रिड्यूस करती हैं, जिससे कि थोड़ी सी एक अच्छी माइलेज मिल जाए। और काफ़ी सारे शॉर्ट मतलब निकल के सामने आ रहे हैं, जैसे कि आप लोगों ने देखे भी होंगे, जिसमें साफ समझ में आ रहा है कि हाँ भाई गाड़ी M G Z S E V जैसी है, मगर काफ़ी सारे डिफरेंसेस भी हैं। इंजन इसके अंदर आपको दो देखने के लिए मिलेंगे, एक 1.3 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन मिलेगा जो खुद में बहुत ही ज़्यादा शानदार पावरफुल है, 161 बी एच पी की पावर, 230 न्यूटन मीटर का टॉर्क। दूसरा आपको इसके अंदर 1.5 लीटर का इंजन मिलेगा, जो इंजन बड़ा ज़रूर है मगर ये आपका थोड़ा सा इको फ्रेंडली होगा, मतलब माइलेज वगैरह अच्छी निकाल के देगा। एक सौ अट्ठारह बी एच पी की इसके अंदर आपको पावर वगैरह मिल जाएगी, जो सेगमेंट में थोड़ी सी ज़्यादा है, आपको सेल्टोस वगैरह में 115 मिलती है, इसमें 118 मिल जाएगी, जो ठीक है। एम जी भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ, काफ़ी ज़्यादा रिफाइंड कंपनी है, इस मामले में कोई दो राय नहीं है कि अगर आप एम जी गाड़ी लोगे तो आपको रिफाइंड नहीं मिलेगी, फिट एंड फिनिश अच्छी नहीं मिलेगी, प्रीमियमनेस नहीं होगी, ऐसा कुछ नहीं है।
इंटीरियर में भी इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी मतलब कह सकते हो कि आप लोग यहाँ पे स्पोर्टी टेक्सचर का यूज़ करा है कंपनी ने, कलर काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी चूज़ करा है। इसके अंदर आपको इंटीरियर में रेडिश कलर का थोड़ा सा मतलब डुअल टोन इंटीरियर मिलेगा जो काफ़ी ज़्यादा सही है। जैसे कि आज की डेट में Kia Seltos H T X plus variant के अंदर दे रहा है ना, थोड़ा ब्राउनिश कलर का, तो इसके अंदर आपको थोड़ा रेडिश कलर का डुअल टोन में मिलेगा ब्लैक, और वो काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी लग रहा है। लुक्स की अगर बात करी जाए तो इन टर्म्स ऑफ लुक्स भी देखने में गाड़ी काफ़ी ज़्यादा सही सी लग रही है, काफ़ी ज़्यादा सिंपल है और स्लीक है। कॉम्पिटिटर्स की अगर बात करी जाए तो सेल्टोस, क्रेटा अभी हाल फिलहाल में लॉन्च होने वाली है एक वी डब्ल्यू की टाइगुन और वी हाँ वोक्सवैगन टाइगुन और स्कोडा कुशाक जैसी गाड़ियों के साथ इसका काफ़ी सही सा टफ सा कंपटीशन रहेगा अपना इंडियन मार्केट के अंदर। अब देखो भाई कैसा ये कंपटीशन देती है कैसा नहीं देती है। मुझे जहाँ तक एक्सपेक्टेशन है कि हाँ भाई अच्छा खासा इसका कंपटीशन रहेगा। बढ़िया से प्राइस के ऊपर यहाँ पर एम जी इसको लॉन्च करेगा, जिससे कि लोग इस गाड़ी को लेना भी काफ़ी ज़्यादा पसंद करेंगे। और सही है यार, मतलब 10-11 लाख रुपए के अंदर आपको एक मस्त गाड़ी मिल जाएगी, एक बढ़िया प्रॉपर फाइव सीटर कार, जिसमें आपकी रिक्वायरमेंट के और आज की डेट में आने वाले जितने भी फीचर है, स्पेशली सबसे ज़्यादा जो ट्रेंडी फीचर है जिसको पैनोरामिक सनरूफ कहते हैं, वो चीज़ मिल जाएगी इसके अंदर। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है वो पूरा डिजिटल जैसा लगेगा देखने में, बट कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो उसमें डिजिटल नहीं होंगी, जैसे कि साइड में कुछ छोटी मोटी बेसिक सी चीज़ें, बाकी मोस्ट प्रोबेबली आपको अधिकतर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी सारी डिजिटली। बाकी जो इंफोटेनमेंट स्क्रीन होगा और जो आपका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर होगा या फिर ड्राइवर का डिजिटल कॉकपिट जिसको कहते हैं, वो दोनों आपस में सिंक होंगे। म्यूज़िक वगैरह हो गए, छोटी मोटी वार्निंग्स हो गई तो आपको दोनों ही जगह पर नज़र आ जाएंगी, जो एक काफ़ी सही चीज़ है। हेडसअप डिस्प्ले भी इसके अंदर गाड़ी में मिलने की एक्सपेक्टेशन है कि वो भी एक काफ़ी अच्छा फीचर रहता है, तो गाड़ी में वो भी आपको मिल जाएगा, जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इन टर्म्स ऑफ सेफ्टी, अब देखो भाई सेफ्टी के मामले में तो ये गाड़ी जहाँ तक है ठीक ठाक ही परफॉर्म कर देगी। सेफ्टी का हम अभी कुछ नहीं कह सकते, बट ये है कि एक्सपेक्टेड है कि हाँ सेफ्टी इसके अंदर आपको अच्छी मिल जाएगी, जैसे कि front two airbag, A B S, E B D वगैरह सारी ही चीज़ें इसके अंदर आ जाएंगी। और एक्सपेक्टेड है कि इसके अंदर सिक्स एयरबैग्स भी आपको देखने के लिए मिल सकते हैं स्टैंडर्ड। ये मैं कंफर्म नहीं कहता हूँ, ये जस्ट अभी एक रूमर है। सो, बाकी तो मैंने इस गाड़ी के बारे में आपको सारी ही इन्फॉर्मेशन डिटेल्स वगैरह दे दी होंगी, और अगर मिल गई हैं तो एक लाइक कर देना।